है। अगले तीन साल की केपेक्स गाइडेंस भी कंपनी ने दी है, पचास से बावन हजार करोड़ की केपेक्स गाइडेंस कंपनी ने दी है। वेंडर ड्यूज को रेगुलरली क्लियर किया जा रहा है, ज़्यादातर कैश जनरेशन सरकारी बकाये को चुकाने में जा रहा है। एजीआर रिकैलकुलेशन जो हुआ था उसके लिए सरकार के साथ बात हो रही है इस मुद्दे को लेकर भी। तो कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्री अनिल जी यहाँ से निकल कर आ रही है। गवर्नमेंट ने कंपनी को कहा है कि जो भी एजीआर रिकैलकुलेशन में उन्हें लगते हैं कि एरर्स किए गए हैं उसकी लिस्ट गवर्नमेंट को कही जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने तो कह दिया अब हम दोबारा इस पर कुछ सुनवाई नहीं करेंगे, बट गवर्नमेंट ने कंपनी को कहा है कि ठीक है आप बताइए आपको कहाँ कहाँ लगता है कि कुछ गलती हुई, तो शायद एक रीलुक सरकार की तरफ से भी आते हुए दिख सकता है। ऐसे इंडिकेशन तो एटलीस्ट दे रही है कंपनी कॉन कॉल में।
इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है दीप, लेकिन अब क्या है, देखिए दो तीन चीज़ें हैं जो कुछ स्टेटमेंट्स आ रहे हैं वो आपके सामने रखें तो दो तीन चीज़ें हैं उसमें ये कि पहली चीज़ कंपनी ये सारे स्टेटमेंट्स में क्या प्रूव करने की कोशिश कर रही है।
जी। हम्म।
पहला कि तीन प्राइवेट प्लेयर्स की ज़रूरत है सरकार को डिजिटल इंडिया को सक्सेसफुल करने के लिए, इसलिए सिर्फ रिलायंस जियो, भारती एयरटेल दो से काम नहीं चलेगा, वोडाफोन की भी ज़रूरत सरकार को भी है, देश को भी है, उनके कंज्यूमर्स को भी है, यानी कि हम यहाँ टिकने वाले हैं, रहने वाले हैं।
जी। हम्म।
पहला पॉइंट ये प्रूव करने की कोशिश करें कि मतलब हम खत्म नहीं हो रहे, बंद नहीं हो रहे, हम चलेंगे, हम रहेंगे।
हम खत्म नहीं हो रहे, करेक्ट, क्लियर है,
तो एग्जिस्टेंस को लेकर अगर किसी के मन में सवाल कि Vodafone Idea टिकेगा नहीं टिकेगा, तो वो मैनेजमेंट कंफर्ट कॉन्फिडेंस है। अब आपको मानना नहीं मानना वो इंडिविजुअल चॉइस है।
करेक्ट सर,
मैनेजमेंट ने वो कोशिश की आज एक कौन कौन कोशिश नंबर दो, चिंता मत करो, पैसे हम जुटाएंगे, बैंक से हमारी बातचीत चल रही है, ठीक है, हम <clears throat> जितने भी वेंडर्स उनको रेगुलर तौर पे जो उनका पैसा देना हम दे रहे हैं।
हम्म।
हमें कैपेक्स के लिए तीस हज़ार करोड़ की ज़रूरत पड़ेगी जो हम सोनी एरिक्सन और सैमसंग से ले रहे हैं इक्विपमेंट्स, उसके लिए हम सात आठ हफ्तों में बैंकों से फंडिंग ले लेंगे। सो, मतलब पॉइंट ये कि हमें जो कुछ भी अपने सिस्टम को मजबूत बनाना है, इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना है, वो हम करेंगे करेंगे, ठीक है। ये दूसरा पॉइंट हो गया, यानी कि ऑपरेशंस भी आपके यथावत चलेंगे, यानी कि डे टू डे आपके जो पेमेंट्स करने हैं वो आपके होते रहेंगे। और दूसरा कैपिटल एक्सपेंडिचर, बड़े खर्चे जो ग्रोथ के लिए चाहिए वो भी करेंगे। सो ये दूसरी चीज, ओपेक्स कैपेक्स, रोज के खर्चे और बड़ा निवेश, इन दोनों को लेकर कॉन्फिडेंस दे।
हम्म कॉन्फिडेंट है, हम्म।
तीसरा क्या कहा है, तीसरी बात कही है एजीआर को लेकर।
हम्म।
सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट ने भगा दिया, जाओ वापस, नहीं करेंगे कैलकुलेट, डिस्कस भी नहीं करेंगे।
करेक्ट,
Vodafone Idea का ये कहना है कि सरकार कह रही है कि अगर आपको लगता है कि आपकी जो एजीआर कैलकुलेट करी गई उसमें कोई खामी है तो वो आप हमको बताओ, बनाओ ड्राफ्ट, भेजो आप, हम देखेंगे।
हम्म। करेक्ट,
इसका मतलब क्या है, ये वापस से रिवाइव होने की कोशिश हो रही है। अब पॉजिटिव साइड क्या है कि इसका मतलब एजीआर की जो रिलीफ तीस चालीस हजार करोड़ की मिलने की संभावना है वोडाफोन की, जो दो तीन दिन पहले खारिज हो गई थी, खत्म हो चुकी हो गई थी, मर गई थी, क्या वो फिर से जिंदा हो रही है?
हम्म।
मतलब कोमा में गया, मरा नहीं है, राइट। अब इसमें दो चीज़ें हो सकती है, ये सरकार को भेजेंगे, सरकार कंसिडर करेगी नहीं करेगी, कितना करेगी सरकार जाने, कब करेगी सरकार जाने, लेकिन अभी तक पेशेंट मरा नहीं है, <laughs> है ना, आईसीयू में, ये वाली बात है।
करेक्ट। हम्म।
अब अगर कर ले तो बहुत अच्छी बात, अब कर ले तो क्या तीस चालीस हजार जितना करेगी या पंद्रह बीस हजार करोड़ करेगी, कम करेगी, ज़्यादा करेगी, ये अब इफ बट वाले बहुत सारे सवाल हैं जिसका जवाब क्यों नहीं।
करेक्ट।
पहले सब लोग कॉन्फिडेंस हैं कि एजीआर की कैलकुलेशन होएगी, होके आएगी, ठीक होके आएगी, तीस चालीस हजार करोड़ का बेनिफिट मिल जाएगा। अब आज बताओ किसकी, कौन बोल सकता है कॉन्फिडेंस है ये चीज़? ना आप बोल सकते हैं, ना मैं बोल सकता हूँ, ना खुद Vodafone Idea का मैनेजमेंट बोल सकता है, ना सरकार बोल सकती है। तो कब, इसीलिए आज स्टॉक ये सब इतनी अच्छी तीनों चीजें होने के बावजूद क्यों नहीं चल रहा? नहीं चलने के पीछे रीजन है कि अब लोगों का भरोसा हो गया है कम, कि अब सुनी सुनाई बात पे भरोसा नहीं करेंगे।
हम्म।
अब जिस दिन सरकार कैलकुलेशन के लिए ले लेगी ड्राफ्ट आपका, तब सोचेंगे, उसमें Vodafone Idea ने कितना मांगा वो देखेंगे, उसके बाद सरकार उसको कंसिडर करती है नहीं करती, कितना करती है और कितना देती है, तब देखेंगे। सो अब है ना वो पूरा का पूरा जो पाँच छह रुपए का बेनिफिट मिल जाना चाहिए था, उस पर अब मार्केट उत्साहित नहीं हो रहा।
हम्म।
मार्केट अब है ना डिसीजन चाहता है, डिस्कशन नहीं।
एक्चुअल दिखाओ, बातें हो गई।
डिसीजन चाहता है कि इस मामले में डिसीजन क्या है, डिस्कशन तो चल रहा है इसलिए।
करेक्ट।
लेकिन एक बहुत अच्छी बात इस पूरे प्रोसेस में ये हुई कि एजीआर के रिलीफ का मामला खत्म नहीं हुआ है, खत्म नहीं हुआ है, अभी भी जिंदा है।
खत्म नहीं हुआ, बीच बीच में ये उम्मीद जागती रहती है।
अब यही है दीप, देखिए उम्मीद पे दुनिया कायम है।
हम्म। <laughs> ट्रू।
एजीआर से फायदा हो या कंपनी की परफॉर्मेंस से फायदा हो, मैं तो यही चाहता हूँ एक बार सत्रह अठारह रुपए हो जाए तो बहुत लोगों के टूटे हुए दिल जुड़ जाए, कम से कम लोगों को कैपिटल का नुकसान ना हो।
करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट।
ग्यारह रुपए में तो खैर जिनको, जिन्होंने ऑफर फॉर सेल में लगाया, आज ये जितना उसमें एग्जिट मिल रहा है बारह से लेकर ग्यारह के बीच में, अभी भी जिसको पाँच दस पैसा अगर आपको डर लगता है तो आप कैपिटल का नुकसान किए बगैर भी एग्जिट कर सकते हैं।
आज एग्जिट तो मिल ही रहा है।
बाकी तो आप देखो आगे जिस जिस तरह के डेवलपमेंट होंगे। अब आपको दो चीज़ सोचनी है, यहाँ से खराब क्या हो सकता है।
क्या हो सकता है?
खराब एक ही चीज़ हो सकती है कि अगर इसकी ऑपरेशनल परफॉर्मेंस खराब हो तो, बाकी तो कुछ खराब होने से रहा। अच्छा क्या हो सकता है, कैपेक्स, पैसा मिल जाए, ऑपरेशन परफॉर्मेंस ठीक हो, और उसके बाद आगे अगर एजीआर में रिलीफ मिल जाए तो यहाँ से अच्छा होने की संभावनाएं ज़्यादा है, खराब होने की संभावनाएं कम है। ये एक अच्छी बात है Vodafone Idea के लिए। अब आपको अपना डिसीजन अपने रिस्क के हिसाब से ले लेना है। मेरी राय अगर आप पूछेंगे तो मैं कहूँगा ग्यारह रुपये में होल्ड होता है, बेचना नहीं बनता है, लेकिन फिर भी अपने अपने रिस्क, अगर आपको डर लगता है, रिस्क लगती है, तो आप अपनी कॉस्ट के आसपास एग्जिट करके हल्के हो जाएं, सिंपल। जब जब जिस जिसका प्राइस आए आप निकलते जाएं तो बेहतर है। और अगर आप रिस्क लेने की ताकत रखते हैं और ये सोच के कि एजीआर का बेनिफिट नहीं भी मिलेगा तभी इवेंचुअली एक दिन तो सोलह अठारह रुपये होना है, तब हम एग्जिट कर लेंगे तो भी ठीक है।
होना है।
सो अब उस एंगल से आपको देखना ठीक रहेगा।
ऑल राइट, चलिए ये है आपके लिए Vodafone Idea पूरी एनालिसिस अनिल जी की तरफ से।
डन।